So hello friends, welcome back. आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं web 3 के बारे में, यानी कि web 3.0 के बारे में। इसके ऊपर लगातार काफ़ी फाउंडर्स के मेरे पास क्वेश्चंस आ रहे थे कि सूरज जी web 3 क्या है, इसके ऊपर वीडियो बनाइए। और मार्केट में काफ़ी हल्ला भी है, काफ़ी हाइप भी क्रिएट हुई है और काफ़ी चर्चा भी हो रहा है इस web 3 के बारे में। हर कोई जानना चाहता कि web 3 क्या है, क्योंकि यहाँ पर इंटरनेट ने सारी चीज़ों को चेंज करके रख दिया। हमारी लाइफ स्टाइल, हमारे जीने का तरीका, हमारे काम करने का ढंग, सारी चीज़ों को चेंज करके रख दिया, बदल करके रख दिया। इंटरनेट की वजह से सारे काम यहाँ पे बहुत ही आसान हो गए हैं। अगर हमें किसी टॉपिक के ऊपर हमें क्लैरिटी चाहिए तो हम इंटरनेट पर आते हैं, यानी कि क्रोम ब्राउजर पे या फिर हम यूट्यूब पे आते हैं और सिर्फ टाइटल लिख के हम सर्च करते हैं। जैसे ही हम सर्च करते हैं तो उस टॉपिक के रिगार्डिंग हमें सैकड़ों कंटेंट मिल जाते हैं। सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर उसको पढ़ के समझ के हमारी टॉपिक जो होती है वो क्लियर हो जाती है और हमें समझ में आ जाता है। और सोचिए अगर इंटरनेट नहीं होता तो आप 10-15 बुकें आप पढ़ते, यानी कि किताबें आप पढ़ते, उसके बाद आप 10-12 लोगों से आप सलाह लेते, सजेस्ट कर लेते, उसके बाद आपको वो चीज़ें समझ में आती, इसके बाद आप ट्रेनिंग करते, मीटिंग करते, तब जाके उस चीज़ के रिगार्डिंग यानी कि उस टॉपिक के रिगार्डिंग आपको क्लैरिटी होती। बट आज के टाइम पे इंटरनेट ने सारी चीज़ों को चेंज करके रख दिया, बहुत बड़ा बदलाव लेके आया है। सो चलिए बात करते हैं web 3 के बारे में। सो प्लीज़ वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और web 3 के बारे में बात करने से पहले हम वेब 1 एंड वेब 2 के बारे में बात कर लेते हैं ताकि आपको web 3 अच्छे से समझ में आ सके। इंटरनेट की शुरुआत यानी कि वेब 1 की शुरुआत 1990 को माना जाता है। 1990 से लेकर 2004 के बीच का जो फेस है यानी कि जो यहाँ पे प्रोसेस है उसको हम वेब 1 में काउंट करते हैं। और वेब 1 में सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन को हम पढ़ सकते थे, रीड कर सकते थे, इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते थे। ना ही कोई फोटो, वीडियोस या फिर कंटेंट हम ना ही क्रिएट कर सकते थे, ना ही अपलोड कर सकते थे। सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन को पढ़ सकते थे, रीड कर सकते थे, that's it. इसके बाद इंटरनेट में बहुत सारी चीज़ें बदलाव हुई, चेंजेस नजर आए, यानी कि इंटरनेट धीरे धीरे ग्रो होना स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे ग्रो करता गया, बढ़ता गया, आगे आगे बहुत सारी चीज़ें होती गई, चेंज होना स्टार्ट हो गए। उसके बाद आपका एम पी थ्री आया, एम पी फोर आया, यहाँ पे जो यूजर्स थे वो क्रिएटर बनते गए, शॉपिंग करते गए, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे अपना खुद का डेटा हम अपलोड करते गए, फोटोज़, वीडियोज़, कंटेंट, बहुत सारी चीज़ें हम अपलोड करते गए। सो 2004 के बाद से लेकर आज तक का जो अभी तक का जो फेस है उसको हम वेब 2 में काउंट करते हैं, यानी कि वेब 2 कहते हैं। और इस वेब 2 में बहुत सारी चीज़ें यानी कि इंटरनेट में बहुत बड़ा बदलाव आया, सारी चीज़ें चेंज हो गई यहाँ पे। यानी कि यहाँ पे हम जो यूजर्स थे वेब 1 में वो यहाँ पे क्रिएटर बन चुके हैं, शॉपिंग करते हैं, सारी चीज़ें हम खुद अपलोड भी करते हैं, मॉनिटर भी करते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे। बट यहाँ पे क्या होता है कि जो कंपनीज होती हैं इंटरनेट की, वो हमारे डेटा को कलेक्ट करती हैं। यानी कि जब हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं, इंटरनेट पे जाते हैं, कोई भी काम करने के लिए, कोई भी इंफॉर्मेशन वहाँ पे कलेक्ट करने के लिए, सबसे पहले हम अपना खुद का वहाँ पे इंफॉर्मेशन फिल करते हैं, अपना डेटा वहाँ पे फिल करते हैं, उसके बाद हम इंटरनेट को एक्सेस करते हैं। सो जो इंटरनेट कंपनीज होती है वो हमारे डेटा को कलेक्ट करती है और वो एडवर्टाइजिंग जो कंपनियां होती हैं उनको सेल करती हैं और रेवेन्यू जनरेट करती है। वेब टू एक सेंट्रलाइज्ड वर्ल्ड है। यहाँ पे जो हम डेटा अपलोड करते हैं, हम अपलोड तो करते हैं बट इसके हम ऑनर नहीं हैं। जो इंटरनेट की कंपनियां होती वो जो रूल रेगुलेशन जो गाइडेंस बनाते हैं उसके अनुसार हमें चलना होता है। हम खुद के ऑनर नहीं हैं, हमें उनके अनुसार चलना होता है, उनके अनुसार हमें इंटरनेट को एक्सेस करना होता है, सारी चीज़ों को हमें फॉलो करना होता है। हम फोटोज़ वीडियोज़ अपलोड करते हैं, सारी चीज़ें अपलोड करते हैं, हम खुद का डेटा करते हैं, बट वहाँ पर प्राइवेसी नहीं होती। तो सारी चीज़ें आपके सामने। अब हमें ज़रूरत है डिसेंट्रलाइज्ड वर्ल्ड की, जिसकी तरफ हम धीरे धीरे मूव कर रहे हैं। सो वेब टू को सेंट्रलाइज्ड वर्ल्ड कहते हैं, यानी कि हमारी इंफॉर्मेशन एंड डेटा के हम खुद ऑनर नहीं होते हैं। इंटरनेट की जो कंपनियां होती हैं वो हमारे इंफॉर्मेशन एंड डेटा पर कंट्रोल रखती हैं, यानी कि हमारे इंफॉर्मेशन एंड डेटा के वो ऑनर होते हैं, हम ऑनर नहीं होते हैं। और वेब थ्री को डिसेंट्रलाइज्ड वर्ल्ड कहते हैं और इस डिसेंट्रलाइज्ड वर्ल्ड में हमारा social media, market place, search engine सब कुछ डिसेंट्रलाइज्ड होंगे, यानी कि यहां पर हमारा कंट्रोल होगा, हम अपने इंफॉर्मेशन डेटा के हम खुद ऑनर होंगे। यहां पर किसी और फाउंडर, सीईओ या फिर किसी और कंपनी के ऑनर का यहां पे कंट्रोल नहीं होगा। यहां पर सब कुछ हमारा कंट्रोल होगा, हम खुद के डाटा के, खुद के इंफॉर्मेशन के हम खुद ऑनर होंगे। और वेब थ्री से रिलेटेड जितने भी प्रोजेक्ट्स आएंगे, यानी कि जितने भी इनोवेशंस होंगे, वो सब ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज करके बनेंगे, जिससे क्या होगा कि यहां पर कोई भी कहीं से भी इसको ज्वाइन कर सकेगा और ये चौबीस गुणे सेवन ऑनलाइन रहेगा। और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज करने की वजह से ये बंद होने के चांसेस, यानी कि इसके बंद होने का चांसेस बहुत ही कम होगा। और डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म पर अगर हम कोई इंफॉर्मेशन या फिर कंटेंट अपलोड करते हैं तो वो डिलीट नहीं होगा। और सबसे अच्छी खास बात यह है कि डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म पर हमें अपनी कोई भी पर्सनल इंफॉर्मेशन या फिर पर्सनल डाटा अपलोड करने के या फिर देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वेब थ्री में जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पर metaverse, AI technology, blockchain technology, machine learning technology को यूज करके बनाया जा रहा है। और यहाँ पर पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन रहेगा। इससे क्या होगा कि जो बीच में थर्ड पार्टी होता है, यानी कि जो थर्ड पर्सन होता है, वो यहाँ से गायब हो जाएगा। इसीलिए वेब थ्री को इंटरनेट का नेक्स्ट फ्यूचर यानी कि नेक्स्ट जनरेशन कहते हैं। वेब थ्री में ब्लॉकचेन एंड डिसेंट्रलाइजेशन को मेन प्रायोरिटी दी जाएगी। इससे क्या होगा कि जो हमारी प्राइवेसी होगी वो बहुत ही सिक्योर होगी। वेब थ्री के जितने भी प्रोजेक्ट्स होंगे या फिर जितने भी इनोवेशंस होंगे उनको एक्सेस करने के लिए हमें क्रिप्टो की जरूरत पड़ेगी। और जितने भी वेब थ्री के प्रोजेक्ट्स होंगे उनका खुद का टोकन होगा जिसकी मदद से हम उनको एक्सेस कर पाएंगे। सो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि क्रिप्टो के अंदर वेब थ्री की वजह से काफी बड़ा बदलाव आ सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि एक टेक्नोलॉजी कैसे रन करती है और नेक्स्ट आने वाला जो फ्यूचर है, नेक्स्ट आने वाला जो जनरेशन है इंटरनेट का, वो कैसे हो सकता है। तो हमें टेक्नोलॉजी को समझना बहुत ज़रूरी है। onpassive एक आईटी कंपनी है, एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, तो इसके रिगार्डिंग यानी कि टेक्नोलॉजी, इंटरनेट, जो भी सारी चीज़ें होती है इसके रिगार्डिंग मैं लगातार वीडियोज़ आप सभी लोगों के लिए लाता रहूँगा, क्योंकि अगर onpassive को समझना है तो हमें इंटरनेट और टेक्नोलॉजी को समझना बहुत ज़रूरी है। आई होप web 3 आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, web 3 आपको अच्छे से मालूम हो गया होगा कि web 3 कैसे काम करने वाला है और क्या-क्या इसमें सारी चीज़ें होने वाली है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इंपॉर्टेंट लगी हो तो फ्रेंड को शेयर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।